Hello guys, welcome back to Tridev investment lab. तो आपके लिए फाइव स्टॉक्स लाया हूँ जो कि आप इसमें सी बाई कर सकते हो या तो इसमें आप फ्यूचर को लॉन्ग कर सकते हो। तो मेनली इंट्राडे के लिए है, तो इंट्राडे पे फोकस करना। तो फर्स्ट है डेल्टा कॉर्पोरेट, जो कि वन डे का सेंटीमेंट आपको दिखाता हूँ वन डे में क्या है। तो वन डे में आप देखो कि कंसोलिडेशन दो दिन से कंसोलिडेशन करने के बाद इसको ब्रेकआउट किया है, ठीक है। तो फिफ्टीन, फिफ्टीन मिनट देखते हैं फिफ्टीन मिनट का सेंटीमेंट क्या है। तो फिफ्टीन मिनट गाइज आप कहाँ पे इंटर करोगे तो आपको बताता हूँ कहाँ पे आप इंटर करोगे। तो अगर आपको यहाँ पे मिले, अगर, अगर 199.45 इसके नीचे मिले तो आप इग्नोर करना, इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखे, फाइव मिनट का ब्रेकआउट करे तो आप इसमें इंटर करना, ठीक है। आप इसमें फिफ्टी पैसा का ऐसे रखना, minimum one is to two का टारगेट रखना। तो टारगेट आपके लिए हो सकता है कि यहाँ तक का हो सकता है 201, 202, और सेकंड टारगेट हो सकता है 200, यहाँ तक का 203.55 का। इसके ऊपर ट्रेड करने लगे तो और भी आप टारगेट को बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है। तो नेक्स्ट स्टॉक है गाइस हिंदाल्को। तो हिंदाल्को का वन डे का सेंटीमेंट देखते हैं, वन डे का सेंटीमेंट की क्या है। तो वन डे का सेंटीमेंट में देखो कि बहुत बड़ा बुलिश कैंडल बनाया है, गैप अप भी ओपन हुआ है, तो ठीक है। तो देखते हैं कल के लिए फिफ्टीन मिनट के कैंडल में कहाँ पे हम इंटर कर सकते हैं। तो गाइस इसमें अगर आपको 137 के अगर नीचे मिले ट्रेड करता हुआ दिखे तो आप इग्नोर करो। इधर कहीं ट्रेड करता हुआ दिखे, फाइव मिनट का ब्रेकआउट करे तो आपके लिए वन टारगेट हो सकता है 140 का, और इसके, इसके ऊपर जाए तो आप वन फोर्टी, आ, 144 तक का टारगेट आप बना सकते हो। अगर इसके नीचे जाए तो आप इग्नोर करना, फाइव मिनट का ब्रेकआउट पे ट्रेड करना, आ, तो वॉल्यूम पे, पे भी देखना, वॉल्यूम भी बड़ा बड़ा बनाए तो उसमें इंटर करना प्राइस एक्शन के साथ। तो चलो नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं, नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है। नेक्स्ट स्टॉक है अस्ट्रल। तो अस्ट्रल आप देख सकते हो कि ये बहुत दिनों के कंसोलिडेशन के बाद आज ये ब्रेकआउट दिया है। देखो कि ये हायर हाई का ही फॉर्म में कर रहा था जो कि ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। तो इसमें फिफ्टीन मिनट देखते हैं कहाँ पे हम इंटर करेंगे। तो इसमें तो फिफ्टीन मिनट गाइज अगर आपको, अगर आपको ये one nine five two, one thousand nine hundred fifty two के नीचे वो ट्रेड करता हुआ दिखे तो आप इसको इग्नोर करना। कहीं इधर खुले, यहीं पे खुले, या तो इधर थोड़ा सा नीचे खुले या थोड़ा सा ऊपर खुले, तो अगर हो, होता, हो सकता है कि थोड़ा सा नीचे आए, उसके बाद पुल बैक करे, पुल बैक का इंतजार करना, जैसे ऐसे नीचे आया, ठीक है, ये पुल बैक किया, इस टाइप का अगर करे तो आप इसमें इंटर कर सकते हो। तो फर्स्ट टारगेट आपके लिए हो जाएगा, अगर ये, ये इधर आप ट्रेड लेते हो तो फर्स्ट टारगेट हो जाएगा वन नाइन डबल सिक्स का। इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखे तो आपके लिए हो सकता है सेकेंड टारगेट 1981 का। अगर इसके, इसके ऊपर ट्रेल करे, ट्रेड करे तो आप और भी आ, टारगेट बना सकते हो, 2000 तक टारगेट बना सकते हो। तो मिनिमम वन इस टू टू का टारगेट रखना। इसमें आपको एस एल हो जाएगा पंद्रह से बीस दस से पंद्रह रुपये का एस एल रखना। और हिंदाल हिंदालको में आप कितना का एस एल रखो, हिंदालको में भी वन रुपीज़ का एस एल रखना और मिनिमम वन टू टू का टारगेट रखना। चलो देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट कौन सा है। तो नेक्स्ट है गाइस सीमेंस। सीमेंस का देखते हैं वनडे का सेंटीमेंट क्या है। तो सीमेंस में वनडे का सेंटीमेंट देखो कि बहुत बड़ा गैप अप ओपन हुआ है, जो कि बहुत दिनों से ये आपको बुलिश ही दे रहा था, जो कि ब्रेकआउट भी करता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो देखते हैं इसमें कहाँ पे हम ट्रेड कर सकते हैं। तो इस फिफ्टी मिनट के चार्ट में गाइज अगर आपको अगर आपको ए थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटी के नीचे ट्रेड करता हुआ दिखे तो आप इग्नोर करना, इसके नीचे ट्रेड करता हुआ दिखे तो आप इग्नोर करना। यहीं यहीं कहीं पे आपको बुलिश कैंडल फाइव मिनट का कैंडल का ब्रेकआउट करते हुए मिले तो आप इसमें टारगेट बना सकते हो फर्स्ट three thousand nine hundred ninety four का। इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ देखिए तो टारगेट four thousand four thirty four का बना सकते हो। इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ देखिए तो आप देखना बड़ा कैंडल बनाना चाहिए फाइव मिनट में और उसको ब्रेकआउट करना चाहिए प्राइस एक्शन प्राइस एक्शन के अनुसार, तो आप और भी टारगेट बना सकते हो। तो इसमें आप एस एल रखोगे बीस रुपये का एस एल रखना, पंद्रह से बीस रुपये का एस एल रखना, मिनिमम वन टू को टारगेट बनाना है इसमें। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है गेल। तो गेल में देखो कि ये ऐसा नहीं है कि ये बुल बेरिश बनाया, ठीक है, ये गैप अप ओपन हुआ है, थोड़ा ऊपर गया है, वहाँ से थोड़ा profit लोग बुक किए हैं, ठीक है। तो कहाँ पे कल ट्रेड करते हैं देख, देखते हैं इसमें गेल में। तो गेल में अगर गई आपको अगर one eighty one hundred eighteen point eight five के नीचे ट्रेड करता हुआ दिखे तो आप इग्नोर करना, इसके ट्रेड इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखे तो आपको यहाँ तक का टारगेट मिल सकता है। तो फर्स्ट टारगेट आप बनाना यहाँ तक का वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन का, और इसके ऊपर ट्रेड करता हुआ देखिए तो आप यहाँ तक का वन हंड्रेड ट्वेंटी टू का टारगेट बना सकते हो, ठीक है। अगर इसके ऊपर ब्रेक करता हुआ दिखे तो और भी आप टारगेट अपना प्राइस एक्शन के अनुसार आप अचीव कर सकते हो। तो गाइज कैसा लगा, इसमें आप फ्यूचर में ही बाई करना और शॉर्ट शॉर्ट नहीं करना, और जो स्टॉक्स ऑप्शंस में बाई करते हैं उनके लिए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Thank you, bye.